हेलो बच्चों बच्चों आज ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए है जो मेरे बच्चे क्लास इंटर के बच्चे हैं और वो हमेशा मुझसे कहते थे कि मैम इंटर क्लास का वीडियो बनाइए। तो हमने शुरुआत करी है इंटर क्लास की। आज ये शुरुआत जो इंटर क्लास की हो रही है, ये इंटर क्लास के बच्चों के लिए ही है। प्यारे बच्चों, हमेशा आप कहते थे कि मैम जल्दी बनाइए वीडियो, बस इसी बात पे भी हमने आप लोगों के लिए नया एक वीडियो लेकर के आए हैं कि अगर आपकी जो शुरुआत की जा, जा रही है तो बहुत इम्पॉर्टेंट वीडियो से आपकी शुरुआत की जा रही है, क्योंकि हम बीच से ही हम शुरुआत से ही जो हाई स्कूल का और नाइन्थ का तो सिलेबस लेकर चल ही रहे हैं, लेकिन इंटर क्लास के बच्चे हमारे परेशान थे, तो इसीलिए हमने बीच में ही अपने इंटर क्लास के बच्चों का भी जो कुछ जैसे होता है वो वीडियो हम शुरू कर रहे हैं। ओके प्यारे बच्चों, तो बच्चों ये जो आपको वीडियो दिख दिख रहा है, स्क्रीन जो आपको दिख रही है, ये जो स्क्रीन है ये आपका इंटर क्लास का जो बोर्ड में पेपर होता है, आपका इंटर क्लास के बोर्ड का ये बोर्ड का पेपर है। वो भी प्यारे बच्चों ये 2020 का ही लेटेस्ट समझ लीजिए पेपर है। इस तरीके से अगर आप यहाँ पे बहुत अच्छे से देखते हैं कि किस तरीके से आपका ये पेपर है, कैसे क्वेश्चन आपका बनता है, कैसे पैटर्न पूरा बनाया जाता है, अगर आप यहाँ पे बहुत गौर से अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको इंशाअल्लाह जब आप बोर्ड के एग्ज़ाम में बैठेंगे तो बहुत आसानी आपको होगी, कोई भी मुश्किलात नहीं आएगी आएगी आपके सामने। आपको क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट पता चलेंगे, कुछ क्वेश्चंस और क्वेश्चन जो है टाइम क्या है हमारा, किस तरीके से हमें करना है, आप वो सारी चीज़ें पैटर्न तो कैसे होता है ये तो बहुत ज़रूरी होता है हर बच्चों के लिए। तो ये जो आज हमारा वीडियो है वो समझ लीजिए क्लास इंटर के बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। ओके प्यारे बच्चों, तो देखिए हम थोड़ा सा हाईलाइटेड करते जा रहे हैं। <clears throat> जी देखिए प्यारे बच्चों, ये है आपका हाँ 2020 और इंटर का पेपर है ये। हम बार बार कह रहे हैं ये आपके इंटर का पेपर है। और देखिए पूर्णांक इसमें आपका 100 नंबर का है। ये जो पिछली बार आपका पेपर हुआ था 2020 में, आप जानते हैं कि 2021 में कोरोना की वजह से गवर्नमेंट ने पेपर नहीं कराया और जो है सारे बच्चों को प्रमोट कर दिया गया था, इसीलिए 2021 का पेपर हो ना होकर के मेरे पास ये जो पेपर दिख रहा है मेरे पास ये इंटर क्लास ये जो है 2020 का पेपर है, 2021 का ना होकर के इसलिए 2020 का है। ओके, तो देखिए पहले क्या होता था, तीन घंटा पंद्रह मिनट का ही आपका समय दिया जाता था। समय आपका तीन घंटा दिया जाता था और पंद्रह मिनट का, और पंद्रह मिनट आपको जो दिए जाते थे वो प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिए जाते थे। ठीक है, हो सकता है प्यारे बच्चों जो अब की पेपर आए आपका, ठीक है, ये तो आपका पुराना है, प्रीवियस आपका पेपर है, लेकिन हो सकता है जो अब की आपको पेपर आए वो कुछ Objective Question करें आपके लिए।
देखते हैं हम पैटर्न कैसे बनता है और अगर मुझे नया पैटर्न मिलता है वेबसाइट से 2022 के लिए तो हम आप सभी को ज़रूर बताएंगे, ठीक है। हालांकि जो ये पेपर हो रहा है ये पिछले काफ़ी सालों से यही पैटर्न ही आपका आ रहा है, ठीक है प्यारे बच्चों। तो जो पिछले साल से जो हमेशा से आपका ही जो पेपर होता आ रहा है तो इसी पैटर्न पे ही होता आता है, हमेशा से हमने देखा है, ठीक है। तो जैसे ही आपको दिख रहा है सबसे पहले है ये आपका सबसे पहला क्वेश्चन है आपका। हमने इससे पहले जो वीडियो बनाया है उसमें आप सभी को बताया है कि इस तरीके से हमें सियाक़ सबा की तशरीह करना चाहिए, ओके। हम, हमने आपको बहुत अच्छे से इससे पहले ही लेटेस्ट मेरा जो वीडियो गया था वो सियाक़ सबा की हमने आपको तशरीह ही बताई थी। तो उसमें जा कर के मेरे पुराने वीडियो में आप जा कर के वो भी क्लास टेंथ का था, पैसेज या इक़्तिबासात की तशरीह कैसे करें, इस तरीके से मेरा, आ, मेरे वीडियो का नाम है। आप सभी प्यारे बच्चे वो बहुत अच्छे से आप पढ़िए, आपको तशरीह करने का पूरा तरीका पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन है आपका, वो कह रहा है कि अपनी पढ़ी हुई किताब में से सिर्फ एक इक़्तिबास की तशरीह सियाक़ सबा के साथ कीजिए। सेम देखिए, मान लीजिए कि एक कह रहा है, यानी कि आपको ये, हाँ यहाँ पे आपको ये गौर करना है कि शायद कुछ जगह जो है ये जो अदबी सिपारे ये आपका पार्ट है प्यारे बच्चों। दो पार्ट आपके चलते हैं, एक होता है अदबी सिपारे, एक होता है अदबी पारे, अदब पारे होता है, ये दो पार्ट होता है। तो वो डिसाइड किया जाता है कि आपके तरफ कौन सा पेपर चल रहा है। अगर जो मेरे प्या-, मेरे जो बच्चे दूर के हैं तो वो ज़रूर इस बात को गौर करें कि अपने टीचर्स से, अपने आसपास से ब-, के बच्चों से आप ये पूछिए, अपने आप आसपास के टीचर से आप ज़रूर ये पूछिए कि आपके यहाँ अदबी सिपारे चलता है या अदब पारे चलता है। फ़िलहाल मेरे जो साइड चलता है, मेरे तरफ जो चलता है वो अदबी सिपारे ही चलता है, तो इसीलिए अदबी सिपारे को ही हम सॉल्व कराएंगे, ठीक है। तो ये देखिए, ये पा-, ये है आपका, यही पार्ट है आपका अदबी सिपारे। अब ये कह रहा है कि इसमें देखिए दो दिया हुआ है, यानी आपका ये फर्स्ट दिया होगा, एक और दिया होगा, तो दो में से सिर्फ आपको एक ही तशरीह करना है। तशरीह करने के लिए हम बार बार कह रहे हैं कि आप मेरे पुराने वीडियो पे जाइएगा, आपको बहुत अच्छे से हम हवाला कहाँ से बनाते हैं, कैसे बनाते हैं, आपको हमने बताया है, आप ज़रूर देखिए उसको। मतलब कि आपके लिए तशरीह करना वो सारे क्लास के लिए इम्पॉर्टेंट है, इसलिए हमने वो वीडियो अलग से ही बना करके आप सभी को दिया है। देखिए ये आपको कह रहा है, ये पैसेज जो आपका कह रहा है, ठीक है, ये जो थोड़ा सा कुछ पेन से लिखा हुआ, वो मेरे किसी बच्चे के जो पेपर मैंने लिया तो मेरे बच्चे ने ही कुछ, किसी बच्चे ने ही लिया हुआ है, लिखा हुआ, इसीलिए आप सभी को स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि मेरे बच्चों ने ये पेपर सॉल्व कर लिया है। मेरे स्कूल के जो बच्चे हैं उन्होंने ये पेपर सॉल्व कर लिया है। अब आप सभी प्यारे बच्चे जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, आप सभी को ये मैं सॉल्व करवाना चाहती हूँ।
ओके, तो देखिए सबसे पहले आपका ये जो पैसेज शुरू होता है, ये बात कही जा रही है कि इतनी बात का अफसोस है कि इस तरक्की में तबीयत की बुलंद परवाज़ी से ऊपर की तरफ रुख किया। काश कदम आगे बढ़ते जाते ताकि हुस्न इश्क के महदूद सोहन से निकल जाते और इन मैदानों में। ठीक है, तो इस तरीके से आपका पूरा बहुत बड़ा सा आपका इक़्तिबास है। तो इसमें ये आप इस तरीके से लिख सकते हैं इसका कि मुंदरजा ज़ैल इक़्तिबास या ये बाला इक़्तिबास है ना, नीचे दिया गया यानी कि बाला इक़्तिबास, मुंदरजा ज़ैल इक़्तिबास हमारी पढ़ी हुई किताब अदबी सिपारे के सबक। ठीक है, नहीं प्यारे बच्चों, जो इंटर की किताब का नाम है वो है आपका अद अदबी सिपारे ही है। हाँ, अदबी सिपारे ही है। आपकी जो इंटर क्लास की किताब है वो अदबी सिपारे ही किताब है। तो अदबी सिपारे के सबक देखिए, ये जो आपका ये सबक दिया हुआ पिछले साल जो तशरीह करने को आया था इंटर क्लास में, वो मोहम्मद हुसैन आज़ाद का। ये जो आपको सबक दिख रहा है ये मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है। आप जो नश्र पढ़ते होंगे, जो सारे बच्चे मेरे नश्र पढ़ते होंगे, तो मोहम्मद हुसैन आज़ाद का ये सबक है। जो आपका लिखा हुआ सबक का नाम है मोहम्मद हुसैन आज़ाद का Urdu shayari के पाँच दौर। ओके, तो ये Urdu shayari के पाँच दौर, पाँच दौर और लिखने वाले कौन है इसके? मोहम्मद हुसैन आज़ाद। तो इन्हीं से ये सबक लिया गया है। ठीक है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद के मोहम्मद हुसैन आज़ाद के सबक Urdu shayari के पाँच दौर से अखज़ किया गया है या माखूज़ किया गया है। इसके मशहूर राइटर कौन है? मोहम्मद हुसैन आज़ाद है। तो इस तरीके से इक़्तिबास को हमने भी आपको बताया कि इस तरीके से आप सियाक़ सबाक लिख सकते हैं। आप पुरानी वीडियो में ज़रूर जाइए। फ़िलहाल आगे आप देखिए, हम्म, देखिए तो ये आपका पूरा होता है। तो ये दो पैसेज इसने दे रखा है। पहला पैसेज आपको मोहम्मद हुसैन आज़ाद का था और दूसरा जो ये पैसेज आया है, देखिए मेरे को किसी बच्चे ने पेपर पे खुद ही लिखा ऑलरेडी कि ये सबक आपका गज़ल की इस्लाह से लिया गया है, क्योंकि इसमें देखिए बार बार आपको गज़ल ज़रूर मिलेगा। देखिए यहाँ पे गज़ल मिला है, ये इसकी पहचान है, कैसे हम पहचान सकते हैं? तो आप इस तरीके से भी थोड़ा सा आप आ, मतलब अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो हरूफ बार बार आता है तो अक्सर वो सबक वही होता है। तो देखिए इसमें गज़ल आया है, तो मेरे बच्चे ने पहचान करके कि ये गज़ल की इस्लाह से लिया गया, जिसके लिखने वाले कौन है? ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। ये ये पेपर बिल्कुल बच्चे ने सही सॉल्व किया है कि जो आपका सबक है गज़ल की इस्लाह से लिया गया है और इसके लिखने वाले ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। इस तरीके से आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका ये हुआ आपका यहाँ पे सियाक़ सबाक। सियाक़ सबाक हम बार बार कहते हैं कि सियाक़ सबाक पे ही आपको अच्छे से नंबर मिलता है, इसीलिए आप सियाक़ सबाक को बिल्कुल भी गलत ना करें। हाँ, अगर आप तशरीह चाहें तो आपकी तशरीह बहुत कम ही गौर की जाती है, लेकिन आपका सियाक़ सबाक बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसीलिए आप सियाक़ सबाक को बहुत अच्छे से लिखें। ओके, तो ये देखिए आपका पूरा होता है। ये अदब पारे, फिर वही चीज़ देखिए प्यारे बच्चों रिपीटेड होता है अदब पारे। ये अदब पारे उनके यहाँ है जिनके यहाँ ये किताब अदब पारे की चलती होगी। ओके, तो सेम सब कुछ वही रहेगा, अदब पारे में भी सारी चीज़ें वही होगी, बस वो आपकी किताब से लिया गया होगा।
देखिए अब ये जो है आपका दूसरा सवाल है, ये अदब पारे का ही है, वो भी आपको तशरीह करना है। जो आपकी किताब होगी, किताब का जो नाम होगा ये उसी की तशरीह करना है। अगर कोई बच्चा हमारा अदब पारे पढ़ता होगा, जिस साइड उसके यहाँ चलती होगी यूपी में, तो बस कुछ नहीं करना है आपको। जो आपकी भी यही किताब दी गई है, जिस तरीके से आपको सियाक़ सबक बताया जाता है उसी तरीके से सियाक़ सबक आप लिख दीजिए, किस सबक से आया है, उसके मुसन्निफ़ का नाम यानी कि उसके राइटर का नाम लिख करके बस आप तशरीह में ये उतार दीजिए। ओके, तो ये आपका पहला क्वेश्चन कंप्लीट होता है। और प्यारे बच्चों पहला क्वेश्चन आपका बिल्कुल टेन नंबर का है। अब देखिए जो आपका सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन भी प्यारे बच्चों आपका बिल्कुल टेन नंबर का है। और हम तो ये कहते हैं कि ये जो आपका टेन नंबर का ये नंबर समझ लीजिए बिल्कुल फ्री का है। अगर जिन बच्चों की भी हैंड राइटिंग बहुत अच्छी होगी तो ये बच्चे बहुत अच्छा नंबर Urdu में ला सकते हैं, जी ज़रूर ला सकते हैं। जिन बच्चों की Urdu की राइटिंग, हैंड राइटिंग बहुत अच्छी है, वो बच्चे इंशाअल्लाह अच्छा नंबर ज़रूर ला सकते हैं। इसीलिए जिन बच्चों की अगर हैंड राइटिंग, क्योंकि आपकी जब हैंड राइटिंग बहुत अच्छी होती है, जब बोर्ड एग्ज़ाम में आपकी कॉपी चेक होती है तो आपको बेसिकली आपको ज़ाहिर सी बात है कि वहाँ पे आपको जो देखा जाता है कॉपी आपकी बहुत अच्छी होती है तो आपको अच्छे नंबर अक्सर ही मिलते हैं। अगर देखिए आपकी वहाँ पे हैंड राइटिंग अच्छी हुई, हैंड राइटिंग के साथ साथ अगर आपका इमला भी दुरुस्त हुआ तो समझ लीजिए कि आपको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे। तो ये जो आपका ये दिख रहा है दो नंबर का, जिसमें ये कह रहा है कि मुंदरजा ज़ैल इबारत का खुलासा अपने Alfaaz में तहरीर कीजिए। ओके, तो ये जो आपका दे रहा है ये आपका समझ लीजिए बिल्कुल फ्री का नंबर है। ये जो टेन नंबर है ये आपके समझ लीजिए बिल्कुल फ्री के हैं, क्योंकि जानते हैं प्यारे बच्चों खुलासा जो होता है वो आपका उसकी समरी होता है। क्या होता है? जो भी आप लेसन पढ़ते हैं, जो भी आप ये पैसेज पढ़ते हैं, पैसेज की पूरी समरी होती है, है ना। तो आपको बस करना क्या है, इसको बहुत अच्छे से आप पढ़िए। पढ़ने के बाद अपने अल्फाजों में, अपनी ज़बान में बस इसको आप पूरा उतार दीजिए। वो भी आप बहुत खूबसूरत राइटिंग में उतारिए, आराम से बना बना के सुंदर सी राइटिंग में आप लिखिए, ठीक है। तो इस तरीके से जब आप इसको बना करके लिख देंगे ना, अच्छी सी राइटिंग में इसकी पूरी समरी लिख देंगे, तो बिल्कुल सिर्फ आपको ये उतारना ही है, अपनी ज़बान में लिख करके ये आपको उतारना ही है। मान लीजिए अगर आपको अपनी ज़बान में लिखना नहीं आता है तो ये स्टोरी को आप बहुत अच्छा से बड़ा करके, बस हम एक बस मोटे तौर पे आपको ये कह सकते हैं, स्टोरी को आप बड़ा करके आप इसको लिख सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से आपका ये दो नंबर का क्वेश्चन से भी पूरा हो गया जो आपका खुलासा पूछता है। देखिए ये आपका एक मिनट, हाँ ये आपका दो नंबर का पूरा हो गया। अब नेक्स्ट पेज पे हम जाते हैं जी। अब आपका देखिए प्यारे बच्चों ये आपका है हाँ ये देखिए अपनी पढ़ी हुई किताब में से सिर्फ पाँच की तशरीह करिए। एक मिनट। तो प्यारे बच्चों, फिर इस तरीके से आपका यहाँ पे जो है, फिर वही लाइन आपको दिख रही है, ये उसी की लाइन है। दिखाते हैं हम आपको। ये जो आगे हमने आपको बताया खुलासा, ये खुलासे की ही पूरी लाइन दिख रही है। फिर यहाँ पे आपको जाकर के आपको यहाँ पे खुलासा पूरा हो जाता है, ओके। तो जो तीसरा सवाल आपका बनता है, ये आपका बनता है आपकी नज़्म से। आप जानते हो कि आपकी सभी की इंटर के बच्चों की दो किताबें लगती हैं, आपको ये पता होगा। आपकी एक नश्र होती है और आपकी एक नज़्म होती है। अब देखिए जो पहला हिस्सा चल रहा था वो नश्र का ही चल रहा था। अब यहाँ से आपके नज़्म की आ रही है बारी, ठीक है। यहाँ पे आज से आपको नज़्म की बारी आ रही है। तो देखिए ये क्या कह रहा है, अपनी पढ़ी हुई किताब से सिर्फ पाँच की तशरीह कीजिए, पाँच अशार की तशरीह कीजिए, ओके। तो ये कह रहा है आपको सिर्फ पाँच अशार की आपको तशरीह करना है, ओनली इसमें आपको तशरीह ही करना है, ना कि आपको इसमें सियाको सबाक लिखना है। क्योंकि जो आपका नश्र वाला था उसमें मतलब जब वो क्वेश्चन पूछता है तो ये बात खुद ही कहता है कि आप इसकी क्वेश्चन जब वो पूछता है तो ये बात खुद ही कहता है कि सियाको सबाक के साथ तशरीह करिए, माँ सियाको सबाक के साथ कहता है। लेकिन देखिए इसमें बिल्कुल क्लियरिटी है, तो इसमें क्या कह क्या कह रहा है आपका, सिर्फ पांच अशार की तशरीह कीजिए, यानी सिर्फ और सिर्फ आपको इसमें पांच अशार की तशरीह करना है, उसका मतलब लिखना है, ओनली इसका एक्सप्लेन करना है, इसमें रेफरेंस यानी कि आपको सियाको सबाक बिल्कुल भी नहीं लिखना है। तो ये देखिए समझ लीजिए आपके आपके हिसाब से यहाँ पे एक चीज़ समझ लीजिए आसान यहाँ पे कर दी गई है। तो देखिए ये पूरा आपका वन टू थ्री और आपका फोर फाइव सिक्स आगे भी दिया हुआ है। तो इस तरीके से आपका बहुत सारा है, इस तरीके से आपका बहुत सारा आगे भी दिया, मेरे ख्याल से पूरे टेन है इसमें, टेन से इसीलिए आपको इसमें फाइव ही अशार की तशरीह करना है। जैसे ये आपका देखिए पहला है, हमें तो बाग तुझ बिन खाने मातम नज़र आया, हमें तो बाग तुझ बिन खाने मातम नज़र आया, उधर गुल फाड़ते थे जब रोती थी शबनम। जानते हैं ये जो आपका आया हुआ है ये जो है आपका मीर दर्द की गज़ल से आया हुआ है। आपके बिल्कुल जैसे आप नज़्म खोलेंगे, नज़्म का आपका बिल्कुल समझ लीजिए पहला ही सबक है, नज़्म नहीं सॉरी गज़ल का, आपका गज़ल का जैसे आप गज़ल खोलेंगे आप जो है शुरुआत ही करेंगे नज़्म वाली, जैसे आप बुक उठाएंगे उसमें जो है आपका बिल्कुल ये पहला ही सबक है आपका कि ख्वाजा मीर दर्द का है। ओके, ख्वाजा मीर दर्द का है आपका, और ये आपको मिलेगा तीसरे तीसरे पैराग्राफ में है ये, हमें तो तुझ बाग तुझ बिन माने खात खाने मातम नज़र आए। इसमें शायर कह रहा है, देखिए आपको थोड़ा सा इसका मतलब हम बता दे रहे हैं जिस तरीके से आप लिखते हैं। हमें तो बाग कह रहा है कि शायर, जो कोई शायर कह रहा है कि मेरे महबूब के बिना, हमें तो बाग, मेरे महबूब के बिना जो बाग है वो मेरे लिए क्या है, खाने मातम, मतलब एक मातम नज़र आ रहा वहाँ पे, बाग जो मेरे महबूब के बिना क्या है, एक खाने मातम मतलब पूरा मातम नज़र आ रहा है। हाँ, वहाँ पे मतलब है तो बाग, लेकिन उसके बिना, महबूब के बिना वो जो बाग है वो क्या नज़र आ रहा है, जैसे मातम कदा नज़र आ रहा है। ठीक है, उधर उसी के गम में, ओके, उसी के गम में और महबूब के ही गम में उधर गुल फाड़ते थे। गुल का मतलब उसी के गम की वजह से गुल, यानी कि जो सारे फूल थे गुल फाड़ते थे। उधर जो गुल भी परेशान रहते थे, यानी फूल भी वहाँ से परेशान रहते थे। जब रोती थी शबनम, यानी कि वहाँ पे जो बाग की जो शबनम थी, शबनम भी रोती थी और सारे गुल थे वो भी क्या थे, गुल फाड़ते थे, यानी कि गुल भी वहाँ पे परेशान थे। ठीक है, तो इस तरीके से आपका यही वाला है। इस तरीके से आप ऐसे तशरीह बना करके अगर आपको मान लीजिए नहीं भी आता है, फिर भी शायर कहता है कि आप थोड़ा बहुत आप अल्फाजों को बना करके भी आप लिख सकते हैं, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होती है। जैसे आप इसमें थोड़ा सा बना करके भी लिख देंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। जैसे दूसरा वाला मान लीजिए, ये वाला क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि दाग आँखों से खिल रहे हैं, हाथ दस्ता हुआ। शायर कहता है कि मेरे महबूब के रंजो रंजो अलम के जो दाग हैं, है ना, मेरे महबूब के जो सारे रंजो अलम के, यानी जो मैं अपने महबूब से बेपनाह मोहब्बत करता हूँ, अपने खुदा से शायर जो बेपनाह मोहब्बत करता है, उसके जो रंजो अलम के जो दाग हैं, वो दाग जो है अब उसकी आँखों से, वो इतना रो रहा है अपने महबूब के लिए कि उसके जो दाग है उसके उसकी आँखों से झलक रहे हैं, आँखों से बयां हो रहे हैं। इसीलिए उनके इसीलिए जो है जो है उनके जो आँखों से जो झलक रहे हैं, दाग जो है उनके आँखों से जो झलक रहे हैं, इसीलिए क्या है, जब रो रो करके हाथ दस्ता हुआ नरगिस, जब उनके आँखों से जो आंसू बहते हैं और उनके हाथ हाथ दस्ता हुआ है नरगिस का, जो हाथों पर जब आंसू गिरते हैं तो ऐसे लगता है कि नरगिस का फूल बन गया हो। आपको पता है ये जो आपका है वो ये जो आपका शेर दिख रहा है, दाग आँखों से खुल खुल रहे हैं सब, ये आपका मीर तकी मीर का शेर है, यानी मीर तकी मीर की गज़ल से लिया गया है। पहला वाला जो बनाया बताया हमने मीर दर्द की गज़ल से लिया गया है, आपको दूसरा वाला जो बताया है कि मीर तकी मीर की गज़ल से लिया गया है। इस तरीके से प्यारे बच्चों जो आपका होता है कि वो बहुत सारी आपकी जो गज़ल है शुरुआत की एक एक उठा करके उसमें से बीच बीच से उठा करके तो ये आपको तशरीह करने के लिए दे देता है। पर आपको इस वाले क्वेश्चन में बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, बस आपको याद करना है कि शायर कहता है कि हमें महबूब के बिना जो बाग है वो वीरान लग रहा है। इस तरीके से आप अगर थोड़ा बहुत लफ्ज़ों की अगर आपके पास नॉलेज है तो आप इसमें बिल्कुल परेशान नहीं होइए। आप बस नंबर करके नंबर एक एक दो तीन चार पाँच करके आप इसकी जो तशरीह लिख डालिए, ओके, क्योंकि ये बहुत ईजी है, इसमें से आपको सबक तो आपको करना नहीं है। अब देखिए आगे दिखाते हैं क्या है आपका।
हमने बोला था ना आपको कि देखिए ये पूरे दस नंबर का है। ये देखिए दस पॉइंट थे इसमें, है ना, दस पॉइंट थे जिसमें से आपको पाँच ही करना है। फिर देखिए यही चीज़ें आपकी अदब पारे में भी है, ठीक है। अदब प्यारे मेरे उन बच्चों के लिए है जो मेरे बच्चे अदब पारे अगर लिए होंगे तो जो है आप बस ऐसे शायर कहता है कि बना बना करके आप इसको लिख सकते हैं अच्छे से। तो ये आपका यहाँ पे ख़त्म होता है इस तरीके से। अब जो है हम आपको जाते हैं नेक्स्ट आगे के क्वेश्चंस पे। आगे के क्वेश्चंस देखिए अभी तक वही चल रहा है, क्योंकि अदब पारे का ये जो सारा पार्ट आपको दिख रहा है ये दस नंबर तक अदब पारे से भी तो आएगा। इस तरीके से ये अदब पारे का ही है। हाँ, ये देखिए आपका इम्पोर्टेंट है। आप देखिए फिर आगे मेरा अदबी सिपारे का, जो मेरे यहाँ के बच्चे पढ़ते हैं अदबी सिपारे का। देखिए ये देखो, ये जो तशरीह है इसका जो क्वेश्चन आप पढ़िए, ये देखिए ये थोड़ा सा आपको एक मिनट, हाँ देखिए इसका आप क्वेश्चन से पढ़िए। हम्म, ये चौथा क्वेश्चन है आपका। अपनी पढ़ी हुई किताब में से किसी एक की तशरीह ज़रूरी हवालों के साथ लिखिए। अब देखिए आ गया हवाला। अब यहाँ पे आपको ये करना है कि ज़रूरी हवालों के साथ, यानी कि आपको इसमें सियाक़ सबाक ज़रूर लिखना है, आपको इसमें सियाक़ सबाक ज़रूर ही लिखना है प्यारे बच्चों। तो आपका देखिए जैसे ये दिख रहा है ये अदबी सिपारे का ही है अलिफ, यानी एक ये दिया हुआ एक ही आपको ये दिया हुआ है, जिसमें से आपको अगर जो आता हो, ठीक है, मान लीजिए अगर आपको अलिफ वाला आता है तो आप अलिफ वाला कर लीजिए, मान लीजिए आपको बे वाला आता है तो आप बे वाला कर लीजिए। ये देखिए मेरे किसी बच्चे का पेपर ही है, इसने लिखा है कि ये कौन से सबक का है। देखिए बच्चे का जो पेपर है ये बच्ची ने खुद ही लिखा है कि ये जो है पहले ये आया हुआ था पेपर आपका। तो देखिए इसमें आपको जो है ज़रूरी हवालों के साथ, यानी कि आपको इसमें सियाक़ सबाक ज़रूर लिखना है, क्योंकि आपका क्वेश्चन में ही कह दिया है कि ज़रूरी हवाले आप इसमें ज़रूर लिखिए, ठीक है। तो ज़रूरी हवाले ये आपका प्यारे बच्चों जो नज़्म चलती है आपकी किताब, नज़्म में जो पीछे, क्योंकि आपको पता है नज़्म में भी आपका बहुत सारे पार्ट हैं, नश्र में तो आपका कोई पार्ट नहीं है, लेकिन बच्चों जो आपका नज़्म है, नज़्म में आपका कई पार्ट हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हम यहाँ पे बता रहे हैं आपको, बहुत गौर कीजिएगा आप सभी कि जो नज़्म है आपका, नज़्म में कई पार्ट हैं, ठीक है। तो इससे पहले जो हम तशरीह आपको बता रहे थे, वो जो आपकी तशरीह थी वो आपकी गज़ल से आई थी, ठीक है। वो जो आपकी तशरीह आई थी वो आपकी गज़ल से तशरीह आई थी। उसके बाद आपका जो है मसनवी है, मसनवी है आपका, मसनवी के बाद जो है आपका कसायद है, यानी कि कसीदा है, मंजूमात जदीद यानी कि आपका नज़्म है, फिर कतायात है आपका, रुबाई है। इतने सारे जो आपके सारे, इतने सारे जो आपके सारे जो पार्ट हैं ये सिर्फ़ और सिर्फ आपके नज़्म के ही हैं। ये आपकी जो बुक है पीछे आपके सारे पार्ट दिए गए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों। ये देखिए आपको यहाँ पे टेन नंबर दिख रहा है ना, ये पूरा टेन नंबर का ही क्वेश्चन है आपका। देखिए थोड़ा सा इसी में आ गया है, लेकिन ये क्या है आपका टेन नंबर का ही आपका ये क्वेश्चन है। तो जो है ये जो आप देख रहे हो ना टेन, ये आपका अदबी सिपारा वाल, अदबी सिपारे वाला ही है और ये जो आपका लिया गया है ये मरसिए से लिया गया है। किससे लिया गया है ये हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं कि ये आपका मरसिए से ही लिया गया है, मीर अनीस की मरसिया। मीर अनीस क्योंकि आपके जो किताब में है वो ज़्यादातर जो है मीर अनीस की मरसिया काफ़ी बड़ी सी भी है और बहुत इम्पोर्टेंट भी है। तो ये तो अब तो हो ही गया फाइनली, यानी 2020 में तो आपका आपका आया ही है। लेकिन देखिए मरसिया और कसीदा में से दो आपका देता है नज़्म में हमेशा, मरसिया और कसीदे में से आपका दो हमेशा देता है। अगर इस बार इसने ऐसे मरसिया दिया हुआ है तो जाहिर सी बात है जो नेक्स्ट नेक्स्ट ईयर जो आपका आता है उसमें वो कसीदा ही देता है। इस तरीके से मतलब पेपर को देखते हुए आपके अगले इस साल जो आपको पेपर देना होगा उसकी तैयारी करा दी जाएगी। लेकिन यही जो है कि इस बार जो आया था पिछले साल वो आपका मरसिया आया था, जो इस बार इंशाअल्लाह आ सकता है वो कसीदा आपका ज़रूर आ सकता है, क्योंकि मरसिया कसीदा में से आपको एक देगा। और नज़्म ये जो आपको दिख रहा है शुआए उम्मीद, ये हमारे किसी बच्चे ने ही लिखा हुआ शुआए उम्मीद, ठीक है। तो ये जो है शुआए उम्मीद ये आपका जो है नज़्म से दिया गया है, ठीक है। किससे दिया गया है आपका? ये आपका नज़्म से दिया गया शुआए उम्मीद। ये आपका मरसिया से और आपका ये नज़्म से। अब देखिए ये मरसिया किसने लिखा था, तो ये जो मरसिया था आपका मीर बब्बर अली अनीस, मीर बब्बर अली अनीस जिनका पूरा नाम है मीर अनीस आप कहते हैं, ठीक है। तो ये जो मरसिया था ये मीर अनीस का मरसिया है आपका। लेकिन जो ये आपका शुआए उम्मीद दिख रहा है ये इकबाल की एक बहुत ही मशहूर नज़्म है, ठीक है। ये इकबाल की एक बहुत मशहूर नज़्म है जिसका नाम ही है शुआए उम्मीद। तो ये आप अब देखिएगा, आप बुक उठाइएगा, बुक उठा करके आप खुद ढूंढ करके मिलाइएगा कि ये इकबाल की एक मशहूर नज़्म शुआए उम्मीद से लिया गया है, ठीक है। इस तरीके से जब आप पढ़ेंगे अच्छे से तो हम आपकी तैयारी करवाएंगे इंटर के बच्चों की बहुत अच्छे से इंशाअल्लाह। जब हम आगे तैयारी करवाएंगे आपकी तो देखिएगा कि आपको जो है ऐसे ऐसे बहुत सारे जो ऐसे आपको तशरीह करने को मिलते रहेंगे, ठीक है। तो ये आपको जो है पूरे टेन नंबर का आपका है, लेकिन आपको हवालों मतलब सियाक़ सबाक के साथ ही आपको करना है। ये हम आपको बताएंगे भी किस तरीके से आप नज़्म का जो है लिखेंगे, सियाक़ सबाक लिखेंगे, हम आपको आगे बताएंगे वीडियो में, ठीक है। फ़िलहाल आप अब जो है आगे क्वेश्चन पे आते हैं, हमारा क्या है। ये देखिए बच्चों, ये थोड़ा सा जो है ये हम स्कैन कर रहे थे तो ये क्लियरिटी वही आई, इसका पेज जो है वाइट हुआ ही नहीं, कोई रीज़न रहा होगा। हम्म ये अदब पारे का है। ये नेक्स्ट जो आपको दिख रहा है ये आपका अदब पारे का ही दिख रहा है, जैसे आगे हमने बताया था मरसी ये था, खाक तेरी हिंद, ऐसे इसका भी दिया हुआ, ये आपका अदब पारे का ही है।
ठीक है, तो अदब पारे में भी आपको बिल्कुल वैसे ही करना जैसे हमने अदबी सिपारे में आपको बताया है। देखिए अब आता है आपका ये पांचवा सवाल, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट भी है आपका पांचवा सवाल। देखिए आपका कह रहा है मुंदरजा ज़ैल असनाफ़ अदब में से किसी एक पर नोट लिखिए। ठीक है, असनाफ़ अदब, ये आपका असनाफ़ अदब है। देखिए जैसे कसीदा, मरसिया, आपका इंशाइया। देखिए मैंने आपको टेंथ क्लास के बच्चों को इंशाइया पढ़ाया है और वही इंशाइया देख लीजिए आपका इसमें भी आया हुआ, तो सोचिए कितना इंपॉर्टेंट है वो इंशाइया। हमने आपको इंशाइया बताया, आप बहुत अच्छे से इंशाइया देख करके, चाहे वो हाई स्कूल के बच्चे हों तब भी देख सकते हैं, चाहे वो इंटर के बच्चे तब भी इंशाइया क्या है उसके बारे में आप अच्छे से देख सकते हैं। ठीक है, हमने बच्चों आपको novel भी पुराने वीडियो में पढ़ाया है। शुरुआत ही मैंने करी थी नाइन्थ क्लास की, जब मैंने फ़र्स्ट टाइम ही शुरुआत करी थी तो हमने novel भी पढ़ाया है। दो तो बिल्कुल मेरे वीडियो को पढ़ाया हुआ ही है, आगे जब हम आपको कसीदा भी पढ़ा देंगे, मरसिया भी पढ़ा देंगे, अच्छे से आपका तैयार करवा देंगे। ओके, नज़्म भी आपका तैयार करवा देंगे। तो इस तरीके से आपको इसमें जो है नोट लिखना, यानी कसीदा क्या है, किसे देख लफ्ज़ी माने क्या है। आप चाहें तो इसमें अच्छा नंबर लाने के लिए आप इस तरीके से एक दो कशीदे का अगर आप शेर लिख देते हैं इसमें, और मरसिए में भी इस तरीके से अगर आप शेर लिखते हैं तो आपको बहुत अच्छा नंबर मिलता है। जितना ज़्यादा आप किसी भी मतलब जितना ज़्यादा आप कोटेशन डालते हैं और शेर लिखते हैं तो ये आपको जो थोड़ा सा आपके जो जो आप लिखे रहते हैं बोर्ड एग्ज़ाम में, जो आपकी कॉपी होती है उसको थोड़ा सा ये बहुत अच्छा लगता है। आपकी कॉपी बहुत ही इम्प्रेसिव आपकी कॉपी बनती है, जिससे आपको बहुत अच्छा अलग ही पूरी यूनिक हो जाती है आपकी कॉपी, तो आपको वहाँ पे बहुत अच्छा नंबर मिल जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से आपका जो है ये हुआ। अब देखिए आपका सिक्स नंबर का क्वेश्चन क्या है। ये कह रहा है कि मुंदरजा ज़ैल नश्र निगारों और शायरों में से किसी एक के मुख्तसर हालात खुसूसियात पर रोशनी डालिए। ठीक है, अब आपका हालात यानी ज़िंदगी आ गई, जो हालात ज़िंदगी हम बहुत पढ़ाते हैं वही आपका हालात ज़िंदगी ही है। ठीक है, लेकिन ये कह रहा है किसी एक पर। देखिए आपको जो भी इसमें से आ रहा है, चाहे मोहम्मद हुसैन आज़ाद की आ रही है, देखिए इन लोगों की तो आ चुकी है इस बार बीस में मोहम्मद हुसैन आज़ाद, मीर अनीस गालिब, मोहसिन काकोरी, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसमें से किसी एक की हालात ज़िंदगी लिख सकते हैं। अगर जो हम आपको वीडियो बनाएंगे आगे तो इस तरीके से जो इम्पोर्टेंट होगी वो हालात ज़िंदगी हम आपको ज़रूर बताते जाएंगे। ठीक है, ज़रूर बताते जाएंगे। लेकिन अगर देख सकते हैं आप कि इस तरीके से आपका एक इतने सारे पूछेगा, इतने सारे में जो जो भी आपको आता रहेगा आप उसकी हालात ज़िंदगी लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ यहाँ पे। अब हम आगे के पेज पे जाते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर आपका सात, क्वेश्चन नंबर आपका जो सात है वो आपका कवायद है। कवायद ये है आपका मुंदरजा ज़ैल में से किन्हीं दो, एक मिनट, मुंदरजा ज़ैल में से किन्हीं दो मिसालों के साथ नोट लिखिए, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन है तलमी, ये आपका तशबीह, ये आपका हुस्न तालील, ये आपका मुबालगा, ये आपका कवायद है प्यारे बच्चों। ये तो आपका ये कवायद से ही दिया गया है, ठीक है। तो इसको भी हम नेक्स्ट वीडियो में आपको कवायद जब अच्छे से पढ़ाएंगे तो आपको तैयारी कवायद की भी करवा देंगे, ठीक है। फिर आगे आपका जो एट नंबर का वो सवाल करता है वो करता है कि मुख्तसर जवाब, मुख्तसर जवाब दीजिए, यानी आपका ये ऑब्जेक्टिव है। प्यारे बच्चों इस बार भी आपका Objective Question कंपलसरी रहेगा। इस तरीके से अगर आपके पास जो कोई भी बुक अवेलेबल होगी, अगर उसमें जो Objective Questions होंगे तो श्योर है कि आपको इस बार हो सकता है टेन या पूरे ट्वेंटी नंबर का आपको Objective Question ज़रूर मिलेगा। तो इस बार आप Objective Question पे ज़रूर गौर कीजिएगा। तो देखिए ये आपका मिर्ज़ा नौशा, मिर्ज़ा नौशा किसका लक़ब था? तो देखिए किसी बच्चे, मेरे बच्चे ने ही ये सारे जो निशान आपको दिख रहा है उसी ने लगाया हुआ है, तो ये गालिब का था। मिर्ज़ा रफ़ी, मिर्ज़ा रफ़ी का तखल्लुस क्या था? तो ये सौदा ही था, अब बच्चे ने सही लगाया है। Urdu की सबसे मकबूल सिन्फ़ कौन सी गज़ल है? ये भी सही है। दर्ज ज़ैल में से मोमिन का मुआशिर कौन था? मुआशिर का मतलब होता है कि उनके हमसाया, यानी कि लगभग उनके हम हमसाया मतलब हम एज, जिसको हम उम्र कह सकते हैं, या उस ज़माने में, है ना। एक होता नहीं कि ये मेरे बैच का था, जैसे आप बोलते नहीं कि ये मेरे बैच का था, ये मेरी बैच में लड़की थी, तो ये जो बैच होता है वही आपका मुआशिर होता है, ठीक है। तो ये ज़ौक़ थे, ये भी सही है। देखिए ये आपका गौदान जो मेरे वीडियो में ही आपको भी मिल जाएगा कि गौदान जो है आपका प्रेमचंद का है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है आपका, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। अगला जो क्वेश्चन है वो आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Urdu की ज़बान का लफ्ज़ है, तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं कि Urdu जो है आपका ये, ये बच्चे ने नहीं लगाया, लेकिन ये Urdu आपका जो ये तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है। मीर तकी मीर के शहर में दफन हुए, तो ये भी सही है आपका लखनऊ में, ठीक है। फिर है किसने मुरासले को मुकालमा बना दिया, यानी कि मिर्ज़ा गालिब ने क्या किया था, मुरासले को मुकालमा बना दिया था। फिर है आपका दुरुस्त इमला की निशानदेही कीजिए, यानी दुरुस्त इमला सम आपको यहाँ पे पहचानना है, निशान लगाना है। तो ये कायदा, ये आपका कायदा, ये ऐन वाला सही है आपका, ठीक है। फिर आप शायर इनकलाब किसे कहा जाता है, तो ये शायर इनकलाब जोश मलीहाबादी को ही कहा जाता है। तो इस तरीके से आपका ये भी सवाल पूरा हुआ। अब आगे हम आपको दिखाते हैं। हम्म, बिल्कुल लास्ट सवाल है आपका, क्योंकि ये जो चल रहा था वो आपका ये कौन सा सवाल था, ये आठवां था ना, ये देखिए आठ नंबर था आपका। अब आठ के बाद आपका जो आता है अच्छा ये या करके बच्चों देखिए ये या करके दिया गया है, ये देखिए यहाँ पे या किया लास्ट में आप देखिए ये आपका या किया है, यानी कि आपको चाहे वन वन पॉइंट कि आप चाहे ये करिए जो एक एक नंबर का आ रहा है ये करिए, अगर मान लीजिए आपको नहीं भी आता है तो ये या कर दिया है, यानी कि या तो आप ये वाला कर लीजिए, ये ये वाला कौन, यानी कि आगे देखिए हम्म ये वाला आपका देखिए ये है। मुंदरजा ज़ैल मुहावरों और कहावतों में से पांच को इस तरह अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए कि ये देखिए ये वाला या करके ये आ रहा है। मुंदरजा ज़ैल मुहावरों और कहावतों में से पांच को इस तरह इस्तेमाल कीजिए कि अपने जुमलों में उनका मफ़हूम वाज़ेह हो जाए। ठीक है, तो इस तरीके से आपका मुहावरे हैं, क्या है ये आपका मुहावरे हैं। जैसे कि आपको ये देखिए मुहावरे क्या है, आसमान से बातें करना है ना, बहुत बड़ाई करना, सेखी बघारना, मतलब कि बहुत ऊंचा आसमान से बातें करना, बहुत ऊंचा ऊंचा सोचना, सेखी बघारना मतलब बहुत जो है ऊंची ऊंची बातें करना, फालतू की ही ऊंची ऊंची बातें करना, सेखी बघारना, आपे से बाहर होना, बहुत गुस्सा होना, मुंह मुंह मोड़ना, बेरुखी हो जाना, बाग बाग होना, बहुत खुश होना, भांडा फोड़ना ना। तो इस तरीके से आपका बहुत सा है बात का बिगड़ना, बात का बतंगड़ बनाना, मानना मान में तेरा मेहमान, आप सभी जानते होंगे, अपने मूंगा मिट्ठू बनना, लोग आपस में आजकल हमेशा बोलते हैं ये बात, बेपर की उड़ाना। तो ये इस तरीके से आप अगर आपको मान लीजिए आपको उधर एक नंबर के क्वेश्चन से नहीं आते हैं, तो अगर आपको मुहावरे जो कि आसान भी होते हैं ये, अगर आपको वो नहीं आता तो आप मुहावरे बिल्कुल कर सकते हो। ठीक, अब देखिए लास्ट क्वेश्चन आपका ये बचता है और है आपका इम्पोर्टेंट लास्ट क्वेश्चन है आपका कि अनवानात ज़ैल में से किसी एक पर मजमून लिखिए। ठीक, यानी कि ये मजमून जो है आपका ये एस्से है, ये क्या है आपका, ये एस्से है। एस्से यानी कि निबंध जिसको आप बोलते हो। तो निबंध जो आपका ये कह रहा बाबा कौम महात्मा गांधी, यानी कि इसको महात्मा गांधी के ऊपर लिखना है। ठीक है, किसी तारीख़ी मुकाम की सैर, मतलब कोई एक, एक ऐसा हिस्टोरिकल पैलेस जहाँ पे आप गए हों, जैसे ताजमहल वगैरह होता है, अगर आप वहाँ पे गए होंगे तो आप इसको वहाँ पे लिख सकते हैं। तालीम निस्वा, निस्वा का मतलब होता है बच्चों लड़कियाँ, यानी औरतों, औरतों की तालीम हमें क्यों ज़रूरी है, उस पर आपको मजमून लिखना है। पानी की हिफाजत, ये बहुत अच्छा मजमून है आपका, यानी पानी को हमें हमेशा वेस्ट नहीं करना चाहिए, उस पर मजमून है आपका। मेरा प्यारा हिंदुस्तान, ये आपको अपने प्यारे हिंदुस्तान यानी मुल्क पे लिखना है। तो इस तरीके से जो आज आपका सॉल्व हुआ, ये आपका पूरा जो है पेपर था, किस तरीके से आपका पैटर्न आता था और पिछली बार आपका कैसे आया था, ये पूरा आपका हमने बता दिया। इंटर क्लास के बच्चों के लिए आज से हमने शुरुआत करी है।
इंटर क्लास के बच्चों के लिए ही आज से शुरुआत कर दी है। तो जैसे जैसे वक्त मिलता है आगे आगे उनके लिए, बच्चों के लिए बहुत अच्छे से हम पढ़ाएंगे, समझाएंगे। आप सभी ज़रूर देखते जाइए चैनल। हम धीरे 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 आप सभी के पूरा सिलेबस को कवर करने की कोशिश करें, करेंगे, कर रहे हैं इंशाअल्लाह आगे भी करेंगे। जैसे हाई स्कूल और इंटर को पढ़ाया है बहुत सारा, हाई स्कूल और नाइन्थ के बच्चों को पढ़ाया है। वैसे आपके इंटर के बच्चों के लिए भी हम बहुत कुछ पढ़ाने वाले हैं आगे। ओके प्यारे बच्चों, तो इस तरीके से आप बहुत अच्छे से पढ़ते रहिए। जहाँ पे भी आपको जो भी प्रॉब्लम आए आप मुझे कमेंट में ज़रूर आप बताइए। अब जो भी वीडियो ऐसा है जो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आता है वो आप जो है मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। जो भी आपके सामने प्रॉब्लम आ रही है वो भी आप मुझसे शेयर कर सकते हो। ठीक है, ओके प्यारे बच्चों, तो ये आज आपका जो वीडियो था वो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो था, क्योंकि टॉपिक ही आपका था कि पेपर पैटर्न किस तरीके से आते हैं। ये जो हमने बताया है काफ़ी आपका पेपर जो इंटर का होता है वो काफ़ी लेंदी पेपर है आपका। ओके, तो ये जो पेपर काफ़ी लेंदी पेपर है, आपके पास वक्त बहुत, पेपर काफ़ी आपका लेंदी होता है, आपके पास वक्त जो है पेपर लिखते लिखते कम पड़ जाता है। इसीलिए आप पेपर को देखते हुए प्रैक्टिस करिए, तब आप जो है प्रैक्टिस करने के बाद तब आपको टाइमिंग पता चल जाएगी और आप अच्छे से पेपर कर पाएंगे। प्यारे बच्चों, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़िए, मेहनत से पढ़िए। फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह बहुत जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।